चलो जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ कि किसने आरसीबी और केकेआर वाले मैच में कितना जीता। मज़ा आ गया यार कल वाले मैच में। मैंने आपको बोल दिया था हाई इन्वेस्टमेंट मैच है, हमारे पास ट्रम्प कार्ड प्लेयर्स अवेलेबल है। ट्रम्प कार्ड को लिया ही नहीं बल्कि वाइस कैप्टन बनाया। कल हमारा वाइस कैप्टन था सुनील नारायण और उसने क्या किया ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। मैं अभी आपको रिजल्ट भी दिखाऊंगा। आरसीबी और केकेआर मैच में मैंने कितना बेहतरीन प्रॉफिट अर्न किया भी है और करवाया भी है। लोग सिराज के साथ गए थे, मैंने आपको बोल दिया था केकेआर की टीम की पहले बॉलिंग और आप हर्षित राणा को ले लेना। और हर्षित राणा को क्यों ले लेना? क्योंकि वो डेथ में आकर वो विकेट भी लेगा और दो विकेट लेगा। और इवन अगर आपने ध्यान दिया हो, मैच देख रहे हो, तो बॉल पे कैच भी ड्रॉप हुआ था, वरना आराम से तीन विकेट होते हैं। बट कोई दिक्कत ही नहीं, जब हम तेरह लाख रुपए इन्वेस्ट करके तेईस ये चौंतीस से पैंतीस लाख रुपए जीत रहे हैं तो क्या ही दिक्कत है। सब ने जमकर विन किया, तो उसके लिए आप सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन। लेकिन कमेंट करके जरूर बताना कि ठीक है, ताकि उन लोगों को भी ये चीज़ पता लगे कि जिस चैनल की वो वीडियो देख रहे हैं उनके मेंबर्स कितना विन करते हैं। और मेरी विनिंग की अगर मैं बात करता हूँ, वैसे मैंने टेलीग्राम पे शेयर कर दी थी, जो लोग जुड़े हुए हैं उन सभी को तो मालूम ही होगा, जो नहीं जुड़े उनको भी मैं विनिंग्स दिखा देता हूँ। और ऐसी टीम है जो कोई बना ही नहीं सकता है, ऐसी टीम है। कॉम्बिनेशन आप देखोगे बहुत ही सॉलिड कॉम्बिनेशन। तो उम्मीद करता हूँ कल वाले मैच में सब ने जम के विन किया होगा। और मैंने रिजल्ट भी मंगवाया था तो उसमें भी भाई बहुत ही शानदार रिजल्ट रहा आप सबका, कॉन्ग्रेचुलेशन उसके लिए। अब ये जो मैच है ना जिसकी आप अभी वीडियो देख रहे हो पंजाब और Lucknow का, ये ऐसा मैच है जो आपकी टीम बनाने में आपका दिमाग खराब कर देगा कि यार मैं किसको टीम में लूँ, किसको मैं ड्रॉप करूँ। टीम बनती केवल ग्यारह प्लेयरों की है, लेकिन यहाँ पे आपके पास ग्यारह प्लेयर तो ऐसे हैं जिनको हंड्रेड परसेंट लेने हैं। तीन चार प्लेयर ऐसे होंगे यार पता नहीं मैं इनकी अगर इनको ले रहा हूँ तो किनको ड्रॉप करूँ। ऐसा मैच है ये। तो इन्वेस्टमेंट करने से पहले कि कितना इन्वेस्ट करें, कहाँ करें, और अगर कर रहे हैं तो किसके बेस पे करें, यानी कि मान लो आ, कब करे, पंजाब पहले बॉलिंग करे तब इन्वेस्ट करे, या Lucknow पहले बॉलिंग करे तब इन्वेस्ट करे, या कौन हमारा ट्रम्प कार्ड है। बहुत तगड़ी वीडियो है ये। अब अगर आप पूरा देखोगे ना तो विन करोगे, और नहीं देखोगे तो कोई मतलब नहीं है मुझे भी आपसे। कंफर्म है भाई, मैं लाखों रुपए का इन्वेस्टमेंट करता हूँ उसी सेम टीम से जो आपको देता हूँ, उसी एनालिसिस से जो आपके सामने आपके स्क्रीन पे करता हूँ। तो वीडियो को पूरा देख लेना, ये मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है। और एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा, अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो आप सबके लिए कंफर्म गिव अवे वापस लेके आया हूं मैं। इस वीडियो में दस हज़ार का ऐसा गिव अवे है जो आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा और सौ लोगों को मिलेगा। अब उसके लिए आपको करना क्या होगा वो मैं आगे बताऊंगा। बस यहाँ पे एक मोटी मोटी चीज बता देता हूँ। गिव अवे केवल चैनल के सब्सक्राइबर्स के लिए है और जो वीडियो को लाइक करेंगे उनके लिए। आप कैसे विन करोगे वो मैं आगे बताऊंगा, क्योंकि मैच की भी चीजें देखनी होती है, फिर बीच में मैं आपको गिव अवे भी बता दूंगा। और जो लोग ऐसे हैं जो टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं, तो देखिए जैसे कल वाला मैच ले लो, परसों ले लो, जितने भी आईपीएल के मैचेस हुए हैं, चाहे मेरी टीम से हारा हूं मैं, चाहे मेरी टीम से जीता हूं मैं, सारी टीम्स आपको टेलीग्राम पे शेयर की है। तो जो लोग नहीं जुड़े ना, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन आपको करना ही है।
डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जहां से आपका मन करे आप ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन ज्वाइन करने से पहले मैं आपको ये चीज़ पहले बता देता हूँ, काफ़ी लोग ऐसे, मैंने दो तीन बंदे ऐसे कल मैसेज किए कि भाई आपने हमें हमारे पैसे ले लिए, आपने हमें टीम नहीं दी। मैं कभी पैसे आज से पहले कभी लिया ही नहीं हूँ, ध्यान रखा करो। मेरी तरफ से हमेशा हर चीज़ फ्री होती है और जेन्युइन चैनल्स में जुड़ा करो। सर्च करके जुड़ोगे तो बहुत सारे फेक चैनल्स भी है। डिस्क्रिप्शन में जो सीधा लिंक है ना उस पर क्लिक करो और ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और कोई पैसे मांगे मेरे नाम से और अगर आप देते हो तो इसमें आपकी गलती, क्योंकि मैं तो खुलेआम बोल रहा हूँ, मेरी तरफ से कोई पैसे नहीं लिए जाते। इवन मेंशन भी तो किया हुआ है भाई, तो ये फालतू में आप मतलब क्यों करते हो पैसे देके, ठीक है। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया उम्मीद है आप तो कर ही लिया होगा, ठीक है, क्योंकि गिव अवे भी तो है चैनल के सब्सक्राइबर्स के लिए, और आगे बताऊंगा गिव अवे में करना क्या है। देखिए पंजाब और ये क्या नाम है Lucknow, दोनों टीमें काफ़ी अच्छी टीमें हैं, लेकिन माइनस पॉइंट ये है दोनों ही टीमें अपना पिछला मैच हार के आ रही है। एक टीम आरसीबी से हारी और एक टीम राजस्थान हमारी रॉयल्स से हारी, ठीक है, और हमने जयपुर में इनको हराया था। देखिए इस बार जो वेन्यू है वो होगा Bharat Ratna Shri Atal Bihari Vajpayee Lucknow, यानी कि एक चीज़ तो क्लियर है कि Lucknow की जो टीम है ये इनका होम ग्राउंड है। और कल ही ऐसा हुआ है कि आरसीबी की टीम अपने होम ग्राउंड पे हारी है, वरना अभी तक के जो मैचेस खेले गए थे अगर आप कल को हटा दो तो कोई सी भी टीम अपने होम ग्राउंड पे नहीं हारी थी। लेकिन आरसीबी का सीन ही थोड़ा अलग है, हारी आरसीबी की टीम, ठीक है। तो और फिर अगर आपको एक चीज़ और बताता हूँ, ये ऐसा विकेट है जहां बैटिंग का कोई मामला ही नहीं है। यहाँ पे जिस टीम की बॉलिंग अच्छी है ना वो मैच जीतेगी। बॉलिंग के ऊपर डिपेंड है ये मैच, क्योंकि बैटिंग विकेट हो तो फिर भी हम समझ सकते हैं कि यार सामने मतलब दोनों टीमों में जिसकी बैटिंग अच्छी होगी वो ज़्यादा अच्छी टीम रहेगी और वो विन के चांस रखती है। लेकिन ये विकेट ऐसा है जहां बैलेंस विकेट दिखेगा, जहां स्पिनर्स तो मतलब आपके लिए कैप्टन मटेरियल प्लेयर है ये, और मान लो कैप्टन किसको बनाओगे पता है, जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। चलो आगे पिच रिपोर्ट में मैं आपको ये भी बताता हूँ। लाइव वगैरह वहीं आएगा जियो सिनेमा पे, और साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा, ग्यारह ग्यारहवां मैच है। देखिए दोनों टीमों की तरफ से कोई इंजरी या कोई भी ऐसी अपडेट नहीं है जो आपको मैं दूं जो बिल्कुल नहीं हो, ठीक है। सेम लाइनअप होगी और अगर कोई चेंज होता है तो वो आखिरी मोमेंट पे पता लगेगा। वैसे कोई अपडेट नहीं है कि कोई नया प्लेयर हो, कोई बाहर हुआ हो, ऐसा कोई अपडेट नहीं है। पिच की बात करता हूँ, मोटा मोटा बता देता हूँ। पिच यहाँ पे ये है कि यहाँ बॉलर्स जो स्पिन बॉलर है वो बहुत अच्छा करते हैं और कैप्टनसी के लिए वो प्लेयर ज़्यादा बेस्ट है जो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करे, और सोने पे सुहागा हो जाएगा अगर कोई ऐसा प्लेयर मिल जाए जो बॉलिंग डेथ में करे और बैटिंग भी करे, बहुत ही तगड़ा। वो अभी आपको मैं दिखाऊंगा भी, ठीक है। ओवरऑल यहाँ पे जो मैचेस खेले जाते हैं, हालांकि लिखा हुआ बैटिंग है लेकिन बैलेंस आप एक्सपेक्ट करना, 140 150 में बैटिंग तो होती नहीं है, ये आपको थोड़ा सा बैटिंग को मैनेज करके बैलेंस एक्सपेक्ट करना है, ठीक है। टॉस विनर टीम बैटिंग क्यों करेगी उसका सीधा सा रीजन है, जिस टीम ने 160 तक रन स्कोर कर दिया वो टीम हारेगी नहीं, बहुत हाई चांस है, क्योंकि सेकंड इनिंग में बहुत ज़्यादा टर्न होती है। ये बिल्कुल ऐसा विकेट है जिसको आप बोल सकते हो क्रैक्स से भरा हुआ, और क्रैक्स से भरा हुआ इसका मतलब क्या होता है कि स्पिनर्स को बहुत अच्छी टर्न मिलेगी और विकेट पे विकेट्स आने वाले हैं। तो जो भी टीम बैटिंग करे, चाहे फिर वो पंजाब हो चाहे वो Lucknow हो, उसकी विनिंग के चांस थोड़े ज़्यादा है और उनके स्पिन बॉलर बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। और जो टीम पहले बॉलिंग करे उनके स्पिनर्स तो होंगे ही इंपॉर्टेंट, लेकिन उनके पेसर्स जो डेथ में आए वो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे कंपेरिजन टू स्पिनर्स, ध्यान रख के चलना, ठीक है। बाकी पिछला जो मैच यहाँ पे खेला गया था एलएसजी और एमआई का, तो 2023 के अंदर इस मैच में बहुत अच्छी बैटिंग हुई थी, ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे, लेकिन जनरली यहाँ पे उतनी अच्छी बैटिंग होती नहीं। ये स्कोरिंग पैटर्न देखने को मिलेगा आपको, आरसीबी एलएसजी का जो हुआ, जीटी एलएसजी का जो हुआ, एलएसजी और PBKS इसी टीम का दोनों का मैच भी हुआ था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ज़्यादा स्कोर आपको देखने को नहीं मिलेगा। एक्सपेक्टेड यही है कि बैटिंग करने वाली जीतेगी भी। और बाकी देखिए दोनों टीमों के बीच है ना तीन मैच हुए हेड टू हेड में, जिसमें एलएसजी की टीम दो जीती है और PBKS एक जीती है। जो पिछला मैच था यानी कि ये एमआई और एलएसजी का, इसमें पेसर्स ने फर्स्ट इनिंग के अंदर दो विकेट लिए और स्पिनर्स ने एक विकेट लिया। सेकंड इनिंग में पेसर्स ने तीन और स्पिनर्स ने दो। याद रखना सिंपल सा मामला है, फर्स्ट इनिंग में पेसर स्पिनर दोनों इंपॉर्टेंट होंगे, सेकंड इनिंग में स्पिनर ज़्यादा और पेसर्स कम इंपॉर्टेंट होंगे। और बैटिंग में केवल वो प्लेयर लेना जो थोड़ा टिक्के खेलेंगे, जिनको ज़्यादा जल्दी लगेगी नहीं चौके छक्के मारने की। जो अगर चौके छक्के मारने वाले प्लेयर है वो टिक गए तब तो बहुत बुरा मारेंगे, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, लेकिन उनके टिकने की भी जो चांस हो वो बहुत ही कम है, ठीक है। बाकी दोनों टीमों की फॉर्म की हम बात करें, एलएसजी एक ही मैच खेली जो हार के आ रही है और PBKS एक विन और एक लॉस, ठीक है। बा, बाकी देखिए यहाँ पे डोमेस्टिक के छह मैचेस हुए हैं, बैटिंग फर्स्ट चार मैच जीती है और बॉलिंग फर्स्ट दो मैच जीती है। सबसे ज़्यादा स्कोर एक सौ तिरानवे हुआ था और सबसे कम स्कोर एक सौ आठ रन हुआ है, ठीक है। और एक्सपेक्टेड यही है कि यहाँ पे आप उम्मीद लगा सकते हो कम से कम 150 तो होना ही चाहिए कि कोई सी भी बैटिंग करे। देखिए एलएसजी की टीम में आपको देखने को मिलेंगे KL Rahul, Quinton de Kock के साथ open, Devdutt Padikkal one down, फिर Ayush Badoni, Nicholas Pooran, Marcus Stoinis, Krunal Pandya, Mohsin Khan, Naveen Haq, Ravi Bishnoi और वहीं पे यश ठाकुर। भाई मैं चाहता हूं ये चीज कि यश ठाकुर को ये लोग हटा दे, इतनी बेकार बॉलिंग की थी पिछले मैच के अंदर, और बॉलिंग की जो की, मतलब इनका कैप्टन कौन है, राहुल, जिस प्लेयर के आगे इनकी पिटाई हो रही है उसी के आगे बॉलिंग दे रहा है, तो अच्छा होगा अगर ये हट जाए तो, क्योंकि ये देखिए परेशान करने वाले प्लेयर ही है। मान लो ये टीम बॉलिंग करी, अब मैं इसको तो लूंगा नहीं, लेकिन ये डेथ में आएगा और फिर ये बॉलिंग विकेट भी है, तो डेथ में आके विकेट ले लिया तो मेरा काम बिगाड़ देगा। तो देखते हैं खेलेगा, वैसे तो एक मैच के बेस पे तो हटाएगा नहीं राहुल। तो ये लाइनअप है इनकी, लेफ्ट राइट ही काउंट करोगे तो एक डीकॉक है, एक देवदत्त पड्डिकल है, एक पूरन है और एक कृणाल पांड्या है, चार चार लेफ्टी इस टीम में।
तो ऑफ स्पिनर बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ध्यान रख के चलना, ठीक है। जो भी ऑफ स्पिनर है सामने वाली टीम से वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, चाहे वो विकेट लेस ही क्यों ना चले जाए, लेकिन लेना आपको हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि टॉप थ्री के अंदर दो लेफ्टी है भाई, टॉप थ्री में। एक बार नीचे की तरफ चलो, पता नहीं ज़्यादा स्कोर हो ना हो, वो बॉलिंग करे ना करे, लेकिन टॉप में तो लेफ्टी है ना, तो ऑफ स्पिनर जो भी हो सामने वाली टीम से लेना ही है आपको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बॉलिंग अटैक काउंट करोगे तो एक दो तीन चार पाँच मेन बॉलर तो ये हैं, मार्कस स्टोइनिस भी है, लेकिन मार्कस स्टोइनिस एक मतलब इतना कमीना प्लेयर है, मनहूस। मैं सीधा कहता हूँ, देखिए मैं जो लोग मुझे रेगुलर फॉलो करते हैं, जो मुझे जानते हैं, उनको पता है कि मैं इनको डायरेक्टली एक तो ये और एक मोहम्मद नबी बहुत बेकार प्लेयर लगते हैं मेरे को। ये पता है क्यों? ये बंदा जब भी मैं लूंगा मुझे लेना पड़ता है, लेकिन इनको, क्योंकि ये दोनों काम करते हैं। अब मैंने पिछले मैच में लिया इसको, इसने कुछ नहीं किया। अगर मैं इस मैच में इसको नहीं लेता हूँ, ये ड्रीम टीम का कैप्टन आएगा। अब इसका फिक्स नहीं कि बॉलिंग करेगा नहीं करेगा, बाकी है ये सिक्स्थ बॉलर, ठीक है। उसके अलावा इनकी तरफ से दीपक हुड्डा आपको जो मतलब पहले बैटिंग आई तो प्लेइंग इलेवन में और बॉलिंग आई तो प्ले, आ, क्या नाम है, इंपैक्ट में दिखेगा, ठीक है। और बाकी के प्लेयरों के चांस थोड़े कम है। नवीन हक, मोहसिन खान एक्सपेक्टेड है पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे और डेथ में नवीन उल हक तो कंफर्म आएगा यश ठाकुर और मोहसिन खान के साथ, ठीक है। अब यहाँ से हम देखते हैं कि भाई कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्होंने पंजाब के अगेंस्ट बहुत अच्छा काम किया है। हालांकि ज़्यादा मैचेस तो खेले नहीं है, बट फिर भी जो मैचेस खेले उनका मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए सबसे पहले नाम आएगा के एल राहुल का। देखिए अगर इसका रिकॉर्ड भी खराब होता ना तब भी ड्रॉप करना एक बेवकूफ़ी है, तो टीम में तो इनको हंड्रेड परसेंट लेना है। और इवन ऐसा प्लेयर है जिनका रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा, और इसी वेन्यू पे जो एक मैच हुआ था एलएसजी और PBKS का, उसमें इन्होंने 74 का स्कोर भी किया था। सबसे बेस्ट कैप्टन है ये स्मॉल लीग का, सबसे बेस्ट इसलिए देखिए, हालांकि ये है तो बॉलिंग विकेट, लेकिन मैंने आपको एक बात बोली है ना कि यहाँ वो प्लेयर अच्छा करेंगे जो टिक्के खेलते हैं, और राहुल से बढ़िया प्लेयर कोई है ही नहीं जो टिक्के खेले, और साथ में राहुल का बैकअप रहेगा विकेट कीपिंग का। उसके बाद रहेंगे डी कॉक। डी कॉक एक बहुत ही अच्छे प्लेयर है, लेकिन अगर सामने क्वालिटी ऑफ स्पिनर है तो ड्रॉप कर देना, और अगर नहीं है तो हंड्रेड परसेंट टीम में लेना, ठीक है। वर्सेस में इन्होंने जो मैचेस खेले उसमें 46 और 53 ये दो सबसे बड़ी इनिंग भी है और फ्लॉप भी रहे हैं, और एक सत्ताईस रन है। और इस वेन्यू पे इन्होंने 16 रन का स्कोर किया है जो ये वाला मैच था। उसके बाद पड्डीकल का पहला मैच होगा, लेकिन वर्सेस में पड्डीकल ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है, लेकिन ये बैटिंग विकेट तो है नहीं, तो मैं इनको स्मॉल लीग में तो बोलूंगा नहीं। हाँ सेवन फोर वाले जो खेलते हैं जैसे लीग इलेवन वगैरह हो गया वो ट्राई कर सकते हैं, बट जो टेन वन में खेल रहे वो इनको आराम से ड्रॉप करके करने का रिस्क ले सकते हैं। बडोनी की हम बात करते हैं। बडोनी ने देखिए, बडोनी का एक प्लस पॉइंट बता देता हूँ, अगर सामने भी लेफ्टी ज़्यादा है तो यहाँ पे जो ऑफ स्पिनर है ना, जो मेन ऑफ स्पिनर है, हालांकि दीपक हुड्डा भी है लेकिन वो इंपैक्ट में जाएगा, तो मेन ऑफ स्पिनर इनका यही है। तो अगर सामने भी लेफ्टी अवेलेबल है ना तो ये बॉलिंग बैकअप भी देगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेकिन रिस्क टेकर्स के लिए।
अब राहुल और डीको ये तो कंफर्म लेने ही लेने, पड्डीकल को मिनी जेल वगैरह में या सेवन फोर वाले, बड़ोनी को आप ट्राई कर सकते हो रिस्क लेके। बड़ोनी अच्छा प्लेयर भी है, बैटिंग भी देगा और मेनली बॉलिंग बैकअप। अगर सामने लेफ्टी नहीं है तो मत लेना, आप कितने लेफ्टी हो मैं आपको आगे बता दूंगा। निकोलस पूरन एक बहुत ही अच्छे प्लेयर, बहुत ही शानदार प्लेयर, और बस मुझे जो इनका सबसे बड़ा वीक पॉइंट लगा इस टीम से वो ये कि नीचे बैटिंग करेंगे, और इतने नीचे बैटिंग करें, मान लो हम मैं ले भी लूँ और ये विकेट फेंक दे, भाई दिमाग खराब हो जाएगा। प्लेयर तो बहुत अच्छा है, प्लेयर में कोई मतलब डाउट ही नहीं है, बट नीचे बैटिंग आएगा तो अगर टीम ये पहले बैटिंग करती है, पहले बैटिंग करे तब तो मैं फिर भी आपको बोल सकता हूँ आप इनको ले सकते हो, लेकिन अगर बॉलिंग करे टीम तो उस केस में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले लेना, मतलब इनका रिस्क ही है, लेना भी रिस्क है और ड्रॉप करना भी। स्टोइनिस की हम बात करते हैं, बहुत ही अच्छा प्लेयर, लेकिन अब वही बात है कि देखिए इनको लेना पड़ेगा एक बार। पूरन का तो फिर भी सोच सकता हूँ कि चलो कोई बात नहीं ड्रॉप भी कर दे, लेकिन इसको लेना पड़ता है क्योंकि ये कभी भी बॉलिंग कर सकता है। उसके बाद कृणाल पांड्या है, स्पिन विकेट है ये, और ये आपका ट्रम्प कार्ड का काम करेगा क्योंकि इसका सिलेक्शन रेट जाके देखोगे तो शायद 18 या 26 के समथिंग परसेंट सिलेक्शन है इनका। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर। अब आपको ऐसा भी नहीं कोई खराब प्लेयर है, आराम से ले सकते हो। फर्स्ट बैटिंग में भी इंपॉर्टेंट है, सेकंड बैटिंग में भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मोहसिन खान बहुत ही अच्छा प्लेयर है और मेनली पता है इसका सबसे बढ़िया यूज क्या होगा, अगर ये पहले बॉलिंग करती है ना टीम तो ये कंफर्म डेथ में आएगा, और अगर ये डेथ में आया तो इससे बढ़िया ट्रम्प कार्ड कोई है भी नहीं। देखिए नवीन उल हक भी डेथ में आएगा, लेकिन नवीन उल हक तो पहले से ही बहुत ज़्यादा सेलेक्टेड है, मतलब नवीन उल हक को तो लोग पहले ही लेंगे, उसको ड्रॉप भी नहीं करेंगे। इस प्लेयर को बहुत कम लोग लेने वाले हैं, आप जाके सिलेक्शन भी देख लेना, बहुत कम इसका सिलेक्शन होगा। ये ट्रम्प कार्ड है लेकिन सिर्फ और सिर्फ एलएसजी की पहली बॉलिंग पे। Ravi Bishnoi must needed player है, कोई भी टीम बैटिंग करे कोई भी बॉलिंग करे, टीम में हंड्रेड परसेंट लेना। यश ठाकुर भी सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट बॉलिंग पे इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि डेथ में आएगा तो फिर यही हाल होगा, तीन तीन विकेट मिलेंगे। बाकी उसके बाद हम बात करते हैं बेंच की, तो बेंच में दीपक हुड्डा है जो कि सेवन फोर वालों के लिए अच्छा प्लेयर बन सकता है। बाकी टेन वन में आप इनको भी ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। और ये बेंच के बाद हम बात करते हैं स्कोर कार्ड की, तो पिछले मैच में सबसे ज़्यादा स्कोर किया था पूरन और के एल राहुल ने, लेकिन हमारे संजू सैमसन की कैप्टनसी बहुत ही धाकड़ थी, इनको जीतने ही नहीं दिया, ठीक है। बॉलिंग की बात की जाए तो यहाँ पे बिश्नोई ने एक विकेट लिया, नवीन उल हक ने दो विकेट लिया और मोहसिन खान को एक विकेट मिला। ठाकुर विकेटलेस, बडोनी विकेटलेस और वहीं पे कृणाल पांड्या भी विकेटलेस। सेकंड टीम है पंजाब किंग्स, जो बहुत ही तगड़ी टीम है और इनका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट पता है क्या है, इनकी बॉलिंग। इनकी बॉलिंग आप देखोगे ना तो मुझे जो पर्सनली लगती है सबसे बेस्ट बॉलिंग अटैक है इनके पास अगर देखा जाए तो, ठीक है। देखिए यहाँ पे जॉनी बेयरस्टो शिखर धवन के साथ ओपन करेंगे, उसके बाद लियाम लिविंगस्टन, लिविंगस्टन से पहले परब सिमरन सिंह आएंगे क्योंकि वो इम्पैक्ट में खेलेंगे, ठीक है। उसके बाद लिविंगस्टन है, फिर सेम करन है, सेम करन ऊपर भी कभी भी आ सकता है, वो अकॉर्डिंग टू कंडीशन है। फिर जितेश शर्मा, शशांक सिंह, हरप्रीत बरार, हर्षल पटेल, कगिसो रबाडा, अर्शदीप सिंह और वहीं पे राहुल चहर। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है और ये बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है, ठीक है। लेफ्टी यहाँ पे देखोगे तो एक सेम करन और एक शिखर धवन है, तो देखिए वहाँ पे जो आयुष बडोनी है ना, वो चांस थोड़े कम रखता है बॉलिंग के, क्योंकि देखिए सेम करन आएगा नीचे बैटिंग के लिए। हाँ बस ये है कि अगर शिखर धवन आउट नहीं होता है इनके फास्ट बॉलर से, उस केस में शिखर धवन को आउट करने के लिए राहुल जो है बडोनी का रिस्क ले सकता है, क्योंकि देखिए ऑफ स्पिनर के आगे ना लेफ्ट हैंडर आउट होता ही होता है। जैसे इनका पिछला मैच था आरसीबी से, तो आरसीबी के पिछले मैच में आप जाओ स्कोर कार्ड में चेक करो, आपको देखने को मिलेगा कि शिखर धवन आउट हुए थे ग्लेन मैक्सवेल से, और वो क्या है ऑफ स्पिनर है, तो वही गेम्बल जो है राहुल खेल सकता है शिखर धवन के लिए। अब क्योंकि वहाँ चार चार लेफ्टी है तो ऑफ स्पिनर यहाँ पे कौन इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा जो बॉलिंग कर सकता है, तो कोई ऑफ स्पिनर यहाँ पे अवेलेबल है ही नहीं। तो यानी कि अवेलेबल नहीं है, तो इसका मतलब है कि जो ये राहुल चहर है और ये हरप्रीत बरार भी है ना, इनकी तो बहुत भयंकर कुटाई होगी अगर कोई भी पूरण वगैरह या डीकॉक वगैरह टिक गए तो। नहीं टिके तो बात ही अलग है, लेकिन अगर टिक गए ना इनकी सबसे ज़्यादा कुटाई होगी, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे बॉलिंग अटैक की, तो रबाडा, अर्शदीप, राहुल, हरप्रीत, हर्षल, चार तो पांच तो ये और एक सेम करन और एक है लियाम लिविंगस्टन, ठीक है। इनका सिंपल सा सीन है, पहले बॉलिंग आएगी तो हरप्रीत बरार प्लेइंग इलेवन में होगा और बैटिंग आएगी तो इंपैक्ट में रहेगा, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूँ चार चार ओवर की, तो रबाडा, अर्शदीप, हर्षल, इनके चार ओवर लगभग कंफर्म है। राहुल चहर, हरप्रीत और सैम करन ये मिलके ओवर करेंगे। लिविंगस्टन भी कर सकता है लेकिन चांस थोड़े से कम है। पावर प्ले में अर्शदीप, रबाडा और सैम करन आएंगे। डेथ में देखिए अब सैम करन को भाई सबसे बेकार कैप्टन अगर पूरे आईपीएल में मैंने देखा है ना, वो शिखर धवन से नीचे देखा है। इतना बेकार कैप्टन है ना ये कि इससे बेकार कैप्टन है ही नहीं। बाकी आपको हो सकता है कोई अनदर प्लेयर लगे, लेकिन पर्सनली मुझे ये यही लगता है, इतनी बेकार कैप्टनसी करता है ये। पहले मैच में भी देखोगे इसकी कैप्टनसी, हालांकि वो तो सेम करन ने जिता दिया था मैच, वरना बॉलिंग अटैक देखा था फर्स्ट मैच के अंदर जो, जो इन्होंने बॉलर डिस्ट्रीब्यूट किए थे ओवर्स के लिए, बहुत ही बेकार। तो उम्मीद करूंगा कि अच्छी कैप्टनसी हो इस मैच में। डेथ में देखिए तीन आने चाहिए, अब सेम करन है डेथ का बॉलर लेकिन ये लाता ही नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे इनकी तरफ से हो सकता है पिछले मैच ये हार के आ रही है तो कोई चेंज भी अगर करना चाहिए, और हाँ ये हो सकता है, और वो क्या कि सिकंदर रजा को ये लोग ला सकते हैं, लेकिन माइनस पॉइंट ये कि अगर ये लाएंगे तो किसकी जगह लाएंगे, क्योंकि देखिए बेरेस्टो बेरेस्टो को हटा सकते हैं, सही बात है, फिर ओपन कर लेगा, लेकिन ओपन कौन करेगा फिर, परब सिमरन ओपन कर लेगा, Sam Curran one down, Livingstone हो सकता है कि ये जोनी बेयरस्टो की जगह सिकंदर रजा को ले आए, ये चांस बनता है, क्योंकि रबाडा को ये हटाएंगे नहीं, लिविंगस्टन को ये नहीं हटाएंगे, और देखा जाए तो सैम करन तो हटेगा ही नहीं, तो यही प्लेयर बचता है जो हट सकता है, ठीक है। बाकी अब हम बात करते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड वर्सेस और वेन्यू का। देखिए जोनी बेयरस्टो बहुत ही प्यारा प्लेयर, बहुत ही अच्छा प्लेयर, और बस ये बैटिंग विकेट उतना नहीं है, वरना अगर ये बैटिंग विकेट होता ना तो बहुत अच्छा प्लेयर है ये। और इनका रिकॉर्ड आप देखोगे तो 43 और 32, ये एक तो ये तो वेन्यू का है, ये वर्सेस का है। शिखर धवन टोटली फ्लॉप रहा है, इस टीम के अगेंस्ट धवन का रिकॉर्ड बहुत ही बेकार है। वेन्यू और वर्सेस पे पहला मैच होगा। सेम करन की हम बात करें, बहुत ही अच्छा प्लेयर है, और इस वेन्यू पे सेम करन ने तीन विकेट भी लिए हुए हैं और है भी कैप्टन मटेरियल प्लेयर, तीन विकेट है और एक में एक विकेट है। उसके बाद जितेश शर्मा है, विकेट कीपिंग करेगा ये, उसका बैकअप रहेगा आपके पास, लेकिन आज वाले मैच में तो नीड है नहीं, स्पेशली उन लोगों को जो सेवन फोर में खेलते हैं, क्योंकि राहुल है, डीकॉक है, पूरण है, वो ज़्यादा बेहतर होंगे इनसे तो, ठीक है। लिविंगस्टन इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा क्योंकि बॉलिंग बैकअप इस मैच में दे सकता है क्योंकि स्पिन विकेट होगा थोड़ा। शशांक सिंह की हम बात करें, मिनी जेल वगैरह में इनको ट्राई कर सकते हो क्योंकि ये केवल हिटिंग और प्लस में पार्ट टाइम बॉलिंग का आपको रोल देगा। हरप्रीत बरार की बात की जाए तो इनका रिकॉर्ड वर्सेस में एक विकेट और इसी वेन्यू पे इन्होंने मैच किया था। ये फर्स्ट बॉलिंग पे तो उतना इंपॉर्टेंट मैं मानूंगा नहीं इनको, लेकिन सेकंड बॉलिंग पे बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। हर्षल पटेल की बात की जाए, ये भाई मनमर्जी कर रहा है अभी, मनमर्जी तो हालांकि ये कैसे करेगा, धवन करवा रहा है। बाकी प्लेयर ये इंपॉर्टेंट दोनों कंडीशन में है। उसका रीज़न क्या है, सेकंड इनिंग में क्या होता है ना, विकेट्स थोड़ा बहुत ये पता है मेनली स्टार्ट कब करेगा बॉलिंग, डेथ के ओवर्स में। तो अगर फर्स्ट बॉलिंग आई तब तो हंड्रेड परसेंट ही लेना है टीम में, लेकिन सेकंड बॉलिंग में भी ये इंपॉर्टेंट होगा, सेकंड बॉलिंग में भी ये जो है ना विकेट निकाल लेता है। उसके बाद कगिसो रबाडा है, दोनों कंडीशंस में इंपॉर्टेंट है और वर्सेस में रिकॉर्ड तो देखो बंदे का, लेकिन ये है सबके पास तो बात करने की नीड है नहीं। अर्शदीप सिंह की बात की जाए, ये दोनों कंडीशन में इंपॉर्टेंट है, हर्षल, रबाडा और ये अर्शदीप, तीनों इनके शानदार बॉलर हैं। और राहुल चेर की बात की जाए तो सिर्फ और सिर्फ जब टीम पंजाब बैटिंग करे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। फर्स्ट बैटिंग पे तो बहुत अच्छा और फर्स्ट बॉलिंग पे उतना इफेक्टिव नहीं रहेगा इनकेस वो बंडल्स में विकेट ना फेंक दे, ठीक है। और ये इनके बेंच के प्लेयर्स है जिसमें कंफर्म है कि प्रभसिमरन सिंह लगभग कंफर्म है कि वो आएगा, ठीक है। और बाकी अगर कोई चेंज होता है तो इन्फॉर्म कर ही दूंगा। पिछले मैच में सबसे ज़्यादा स्कोर बैटिंग से किया था धवन ने, और बॉलिंग की बात की जाए तो रबाडा ने दो, हरप्रीत ने दो, हर्षल ने एक और वहीं पे सेम करन ने भी एक विकेट लिया था, ठीक है। अब देखिए इस मैच में बहुत अच्छा काम होता अगर सेम करन को चार ओवर करवाता तो आराम से मैं जितवा देता, लेकिन कोई बात नहीं, हारने की इनकी थी उम्मीद तो हार भी गई है। सैम करन सबसे ज़्यादा स्कोर किया था इस मैच में, इस मैच में भी इनको बॉलिंग केवल एक ओवर दी थी, ठीक है। और बॉलिंग में देखोगे अर्शदीप दो और हर्षल पटेल को दो विकेट में। हर्षल पटेल इतना बेकार बॉलर, मतलब बेकार तो नहीं है लेकिन इतनी खराब बॉलिंग की थी ना कि डिजर्व एक विकेट भी नहीं करता है, लेकिन मिल जाते हैं विकेट फिर डेथ में तो मिलते ही हैं। राहुल और अर्शदीप की हम बात करें, 18 बॉल में राहुल को अर्शदीप ने एक बार आउट किया हुआ है। De Kock versus Rabada, de Kock की तो पिटाई हुई, डीकॉक ने पिटाई की है रबाडा की, अड़सठ बॉल में सौ रन है। और देखिए सामने वाली टीम में आपको बता दूं मैं, अर्शदीप आएगा बॉलिंग पे, है ना, लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर, और रबाडा भी बॉलिंग पे आएगा। तो अगर डीकॉक को अच्छी खासी हेल्प मिल गई तो डीकॉक इनको फोड़ के रख देगा। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है डीकॉक, रिकॉर्ड भी उतना कुछ खराब है नहीं। पूरन और राहुल चेर की हम बात करें तो वो रोक के रखता है पूरन, मतलब पूरन को राहुल चेर रोक के रखता है रन स्कोर करने से। Jonny Bairstow versus Naveen ul Haq, नौ बॉल में 21 रन बनाए, बैटिंग बहुत तेजी के साथ की है लेकिन एक विकेट फेंका भी है। शिखर धवन वर्सेस रवि बिश्नोई, 22 बॉल में एक विकेट है। और वहीं सेम करन वर्सेस रवि बिश्नोई, पांच बॉल में एक विकेट है। बिश्नोई को तो टीम में अगर आप नहीं ले रहे हो ना, ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है, हंड्रेड परसेंट टीम में डिजर्व करता है बिश्नोई। अब यहाँ से हम बात करते हैं गिव अवे की। देखिए गिव अवे बहुत ही सिंपल है और ये ऐसा गिव अवे जो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलने वाला है। इस वीडियो में जो है ना आपको एक कॉमेंट करना है, ठीक है, और कमेंट जो करोगे ना वो भी ध्यान से सुन लेना कैसा करना है, ठीक है।
देखिए सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर देना, सबसे पहली चीज़ तो। दूसरी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और तीसरा चैनल का लोगो लगा लेना आपकी प्रोफाइल के अंदर। अब आप लोगों को क्या करना है, इस वीडियो के अंदर कमेंट करना है और जो कमेंट आप करोगे ना, जैसे आपको कुछ भी कमेंट हो सकता है जो आपको अच्छा लगे कि भाई आपको इस चैनल पे स्पेशली क्या अच्छा लगता है या कुछ भी जो आपका मन करे, ठीक है, तो वो आप कमेंट करो। उसके आगे आपको अपने नंबर जरूर लिख देने हैं, आपको आपके नंबर जरूर लिखने हैं। और कौन से नंबर लिखने हैं, जो आप लीग इलेवन में यूज करते हो। क्योंकि देखिए मैं आपको बता दूं, इस मैच में ये इस वीडियो में क्या होगा, मैं 100 लोगों को प्राइस देने वाला हूं सौ सौ रुपये, ठीक है, सौ सौ रुपये आपको सबको 100 लोगों को मिलने वाले हैं। तो आप जब कमेंट करोगे ना अपने लीग, वो नंबर जो लीग इलेवन पे आपने कमेंट किए हुए हैं, ठीक है, मतलब आपने रजिस्टर किए हुए, सॉरी आपने रजिस्टर जो लीग इलेवन पे नंबर रजिस्टर किए वो नंबर कमेंट करना, उसी कमेंट में ऐड कर देना। जैसे आप कोई कमेंट कर रहे हो तो कमेंट हो गया, उसी के आगे अपने नंबर को ऐड कर देना, ठीक है। जैसे आ, हिंदी में करना वो ज़्यादा बेहतर होगा, हिंदी में करोगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो कमेंट करना, फिर मैं क्या करूँगा, 100 लोगों को लीग इलेवन के वॉलेट में सौ सौ रुपये ऐड करवाऊंगा और वो विनिंग होगी, विनिंग जो वो अमाउंट ऐड होगा ना वो विनिंग में होगी। तो अगर आप चाहो भी ना तो उनको विड्रॉ कर सकते हो, मतलब आप डायरेक्टली बैंक में भी ले सकते हो, ठीक है। मैंने डिपॉजिट में नहीं करवाया कि चलो मान लो आप हार जाते हो खेल के, ऐसा नहीं है। अगर आप डायरेक्टली एड ये जो अमाउंट होगा वो विड्रॉ भी करोगे ना तो बैंक में आपके अमाउंट आ जाएगा, ठीक है, विनिंग में आएगा तो आप विड्रॉ भी, मैं पता है देने को तो मैं आ, क्या नाम है अपने अपने एड से भी दे सकता हूँ, जैसे मैंने नंबर लिख लिए फिर फ़ोन पे से मैं दे दिया, लेकिन इतनी लिमिट होती नहीं है, 100 लोगों की लिमिट नहीं होती है फ़ोन पे की। अगर मान लो मैं अपना अकाउंट से भी करूँगा ना तो एक फ़ोन पे से केवल 10 ट्रांजेक्शन होते हैं, 10 फ़ोन पे मुझे करने पड़ेंगे। और फिर ये भी है कि आज आज के लिए गिव अवे हो तब तो मैं फिर भी फ़ोन पे से कर दूँ, पेमेंट गेटवे के लिए भी मैंने रिक्वेस्ट डाली हुई है, वो लोग भी नहीं दे रहे हैं। तो जो सबसे बेस्ट मेथड मेरे को लगा वो यही लगा कि आपको क्या करना है, कमेंट करना है, लीग इलेवन के नंबर जो रजिस्टर्ड है वो कमेंट करने, वही नंबर, ठीक है, और आपको विनिंग में अमाउंट मिलेगा जो विड्रॉ कर लेना। देने को तो मैं फ़ोन पे से भी दे सकता था, लेकिन ये गिव अवे क्या है, कंटिन्यू रहेगा। और इसकी एक और खासियत बताऊं आपको, ये सेम डे में क्लियर होगा। जैसे अदर गिव अवेज थे ना क्वेश्चन वाले, उसमें क्या होता था कि पहले मैच फिनिश होता था, फिर रिजल्ट आता था, फिर उस हिसाब से क्लियर करना पड़ता था। तो यहाँ पे तो क्या होगा, जैसे डेडलाइन होगी मैं नंबर ये कमेंट सेलेक्ट कर लूँगा, आपके नंबर वहाँ मेंशन होंगे ही होंगे, मैं लीग इलेवन वालों को दे दूंगा, सौ सौ रुपये वो आपके वॉलेट में डाल देंगे, आप डायरेक्टली बैंक में ले लेना, सिंपल सा है, ठीक है। तो ये गिव अवे आप सबके लिए रहने वाला है, तो पार्टिसिपेट जरूर करना, ठीक है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लेना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वो कर देना, और उसके अलावा ये चैनल का लोगो जरूर लगा लेना, क्योंकि सेलेक्ट जो होंगे वो केवल ये जो लोगो लगा रखे वो लोग होंगे, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का।
ठीक है। फ़ोनपे वगैरह में क्या ट्रांजेक्शन की लिमिट आती नहीं है, वरना मैं फ़ोनपे का ही करता, लेकिन वहाँ पे भी आपको मैं विनिंग ही दिलवा रहा हूँ, तो डायरेक्टली विड्रॉ कर लो बैंक में, ज़्यादा दिक्कत तो आपको आएगी नहीं ना। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। लीग इलेवन एप्लीकेशन पे इस मैच में आपको क्या नाम है इन्वेस्टमेंट भी, लेकिन ये वाला मैच जो है ना काफ़ी ख़राब है, मैं पहले बता दूं, इन्वेस्टमेंट के लिए मैच बहुत ही ख़राब है, चाहे वो टेन वन में ले लो चाहे वो सेवन फोर में ले लो, आपकी टीम अच्छी बनेगी नहीं। अगर आप ड्रीम इलेवन पे खेलोगे ना तब भी आपकी टीम अच्छी नहीं बनेगी, आप लीग इलेवन पे खेलोगे तब भी आपकी टीम अच्छी नहीं बनेगी। तो सबसे पहला पॉइंट तो ये कि इस मैच में आप लोगों को इन्वेस्टमेंट कम करना है। और मैचेस होंगे, जैसे आज वुमेन्स का भी मैच है, शायद मैं कोशिश करूंगा कि वो भी कवर कर लूँ, है ना। तो वो आप क्या करोगे, इन्वेस्टमेंट थोड़ा इस मैच में कम करना अगर पॉसिबल हो सके तो, क्योंकि मैचेस अच्छा है नहीं, ये वाला मैच स्पेशली अच्छा नहीं है, ठीक है। अब हम बात करते हैं हमारी टीम की जो मेरी रहने वाली है, लेकिन उससे पहले याद दिला दूं कि चैनल को अगर आपने सब ये टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो वो ज्वाइन कर लेना। फाइनल टीम जो होगी मेरी यहीं पे आने वाली है और जो भी अपडेट्स होंगे मैच से रिलेटेड वो भी आपको यहीं पे मिलने वाले हैं। फिलहाल के लिए डेमो टीम मैं आपको दिखा देता हूँ, और अगर सब्सक्राइब करना भूल गए तो वो कर लेना। चलो डेमो टीम क्या है वो आप लोग देख लो। और हाँ देखिए आपको ये बता दूं, इन्वेस्टमेंट कम ही करना, चाहे कहीं पे भी खेलो कम ही करना इन्वेस्टमेंट, ठीक है। टीम मैं आपको दोनों कंडीशंस के दे रहा हूँ, सेवन फोर की भी और टेन वन की। तो सबसे पहले मैं आपको टेन ये सेवन फोर की टीम दिखा देता हूँ, ठीक है। फिर टेन वन का भी कॉम्बिनेशन मैं आपको दिखा दूंगा। देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन की अगर मैं बात करता हूँ, राहुल को मैंने टीम के अंदर इंक्लूड किया है। क्विंटन डिकॉक इस मैच में मेरा ट्रम्प कार्ड होगा क्योंकि यहाँ पे इनका सिलेक्शन थोड़ा कम रहने वाला है। फिर आ जाइए आप लोग, देखिए पूरन को अगर आप चाहो तो टीम में ले सकते हो, लेकिन और भी प्लेयर अवेलेबल है और यहाँ पे क्या है तीन बैट्समैन मिनिमम चाहिए ही चाहिए, तो वो मुझे लेने ही पड़ेंगे, तो इसलिए मुझे वहाँ पे उनको ड्रॉप करना पड़ेगा। शिखर धवन, जॉनी बेयरस्टो। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, एक देवदत्त पड्डिकल, एक आयुष बडोनी, एक दीपक हुड्डा और एक शशांक सिंह। शशांक आएगा बहुत नीचे। पड्डिकल की अगर मैं बात करता हूँ तो ये बैटिंग विकेट है नहीं उतना, ठीक है। और दीपक हुड्डा जो है वो अगर प्लेइंग इलेवन में रहता तो वो बॉलिंग बैकअप भी देगा। तो यानी कि आयुष बडोनी और दीपक हुड्डा में से मुझे एक प्लेयर लेना है। अगर दीपक हुड्डा की टीम पहले बॉलिंग कर रही है और दीपक हुड्डा प्लेइंग इलेवन में है तो उस केस में तो दीपक हुड्डा, और दीपक हुड्डा की टीम बैटिंग कर रही है और वो इंपैक्ट में है, वो बॉलिंग कर रही है और वो इंपैक्ट में है, तो उस केस में आयुष बडोनी। फिलहाल आयुष बडोनी मेरी टीम में है, ठीक है। फिर आ जाइए ऑलराउंडर सेक्शन में, तो सेम करंट टीम के अंदर इंक्लूड आपको करना ही करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। उसके बाद आपको कृणाल पांड्या को, लिविंगस्टन को। देखिए स्टोइनिस को अगर आप चाहो ना तो ले सकते हो, लेकिन मेरे में एडजस्ट हो रहा नहीं है। फिर आ जाइए आप बॉलिंग सेक्शन में। बॉलिंग में आने के बाद आपको सबसे पहले पिक करना है कगिसो रबाडा को, जो एक विकेट टेकर नेचर का बॉलर है, एक नवीन उल हक को और एक रवि बिश्नोई को। अब आपको सिंपल सा बता देता हूँ, थोड़ा रिस्क जो ले सकते हो उनके लिए ये बात कि जैसे ये टीम पहले बॉलिंग करे Lucknow की, तो उस केस में आप रबाडा को ड्रॉप करके आप मोहसिन खान के साथ जा सकते हो, डिफरेंशियल प्लेयर बन जाएगा, डेथ में आएगा, विकेट टेकर है, लेकिन जो रिस्क ले सकते हो वो ये काम करना। और अगर मैं बात करता हूँ दूसरी चीज़, अगर मान लो पंजाब की टीम पहले बॉलिंग करती है तो आप एक रिस्क ये भी ले सकते हो कि नवीन उल हक को हटाया और आपने हर्षल और अर्शदीप में से किसी को भी ले लिया, ये भी अच्छा रिस्क है, बहुत ही शानदार रिस्क है। मतलब जो भी टीम पहले बॉलिंग करेगी उसके डेथ बॉलर को।
बिश्नोई को गलती से भी मत हटाना और रबाड़ा को भी मोस्टली मैं बोलूंगा मत ही हटाना, लेकिन फर्स्ट बॉलिंग पे आप छोड़ सकते हो एक बार के लिए, लेकिन बिश्नोई को अगर आपने हटा दिया, हो सकता है विकेट ले चला जाए, लेकिन बहुत बुरा काम कर देगा अगर ये चल गया तो, ठीक है। फिलहाल के लिए मेरी ये टीम है सेवन फोर की, ठीक है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करूँ तो देखिए इन्वेस्टमेंट जो है मेरा थोड़ा कम ही रहेगा, तो मैं कैप्टन वाइस कैप्टन जो है सेफ रखने वाला हूँ। कैप्टन मेरा रहने वाला है के एल राहुल, जो लगभग सभी का है, मेरा ही नहीं है, सबका ये रहेगा। वीसी की बात की जाए तो सेम करन मेरा वीसी रहने वाला है। बाकी ऑप्शंस में कुणाल, लिविंगस्टन, जोनी, शिखर, बिश्नोई, रबाडा और नवीन, ये अदर ऑप्शन है जिनको आप चाहो तो बना सकते हो। तो ये तो मेरी टीम हो गई लीग इलेवन की सेवन फोर की। अब जो लोग टेन वन में खेलते हैं यानी कि ड्रीम इलेवन पे, उनको दो दो चेंज करने हैं, तीन ही मान लो, दो भी नहीं, तीन चेंज करने हैं। तीन चेंज क्या क्या है? पहला चेंज तो ये कि बड़ौनी को ड्रॉप कर देना आपकी टीम से, ठीक है, जोनी बेरेस्टो को ड्रॉप कर देना आपकी टीम से, दो दो ही चेंज करने सॉरी। और दो चेंज करके आपको क्या करना है, पहला तो पिक करना मार्कस स्टोइनिस को और दूसरा पिक करना क्या नाम है अर्शदीप सिंह को, ठीक है, ध्यान रख के चलना। और बाकी जो भी टीम में अपडेट्स मतलब होंगे, मतलब टीम में मान लो मैं कोई चेंज करता हूँ तो टेलीग्राम पे दे दूंगा। और कैप्टन वाइस कैप्टन ये मेरे लगभग फिक्स हैं, बहुत ही कम चांस है कि मैं कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करूंगा, और मान लो करता भी हूँ तो फिर मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, देखिए थोड़ा सा ध्यान देना यहाँ पे, अगर ये टीम पहले बॉलिंग करती है, कौन सी, राहुल की टीम, ठीक है, यानी कि Lucknow की टीम अगर पहले बॉलिंग करती है LKN या LSG एक ही बात है, तो उस केस में वीसी में बिश्नोई को भी बना सकता हूँ। LSG की पहले बॉलिंग आई तब तो उस केस में मैं सेम करन को वीसी करूंगा, ठीक है, LSG की पहली बॉलिंग आई तो, और LSG की पहले बैटिंग आई तो उस केस में मैं वीसी बिश्नोई को करूंगा। ध्यान रखना इस चीज़ का, बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, जो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं उस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। टेन वन में भी जो कॉम्बिनेशन में चेंज करने वो यही, भडौनी और बेरेस्टो को हटाओ और स्टोइनिस और आपका अर्शदीप को ले लेना, और बाकी चेंजेस जो भी होंगे इन्फॉर्म कर ही दूंगा। इन्वेस्टमेंट थोड़ा कम करना, चाहे कहीं पे भी खेलो, और जो ये गिव अवे मैंने करवाया है ना, पार्टिसिपेट करना और नंबर जरूर उसमें मेंशन करना, ठीक है। बाकी यही था इस वीडियो में, तो फिलहाल तो यही है, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।